hey guys कैसे हो आप सब I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है कि किस तरीके से आप henki को साड़ी में टइक कर सकते हो और यह काफी जादा ट्रेंड में है तो आपको बहुत जादा पसंद आएगी तो वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आप मेरे वीडियो के नौटिफिकेशन आपको जल्दी मिले और आप मेरे वीडियो को पहले देख पाओ तो चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं सारी स्टाइल style no.1 कुछ इस तरीके से है कि आपको पहले एक हैंकी लेना है एंड उसे इस तरीके से एक वर मोल लेना है कुछ ट्रेंगल सेफ का आपको दिख रहा होगा एंड उसके बाद आपको कुछ इस तरीके से एक वर मोलना है second तरब से भी कुछ इस तरीके से fold कर लेना है और इसके बाद ये कुछ face cut बनता है आप दोनों तरफ से इसे टक कर सकते हो इधर से या फिर उधर से तो उधर से मुझे जादा अच्छा लगा तो मैं ये टक कर दे रही हो आई होब आपको भी ये वीडियो अच्छी लग रही होगी इंफॉर्मेटिव लग रही होगी सकंड स्टाल बहुत जादा इज़ी है तो इसमें हम क्या करेंगे कि एक बाद इसे कुछ उस तरीके से फोलड कर लेंगे या दखें कि बराबर से फोल करें पिर एक बाद और हम उससे फोल करेंगे स्क्राइब का बन जाएगा जैसा कि आप देख सकते हो इसके बात हम यहां बद कुछ इस तरीके से फोल्ट करेंगे आप देख सकते हो अब यह ओल सेव का बिडिकोर आएगा इस तरीके से आप चाहो तो एसे बीड़ कर सकते हो बन ऐसे ज्यादा फूपसुरा देखता है ताइल की तरह आपको जहने होगा आप देख सकते हो का आपको यह वाला इस परफिक ऑन आप सकते हो इस तरीके से जाएक को साइड में प्रफिक पार सकते हो ताकि इंविसीबल ना हो थार्ड इस्टाइल बटरफ्लाइस्टाइल है जो बहुत जाला पूसुलत लगता है आप किसी भी पार्टी ओपेजम में इसी दढ़ सकते हो तो इसमें हम कुछ इस तरीके की सारे की ब्लेट्स की तरह चुम बना लेंगे इस तरीके से में पोल एक बार इस तरफ से और एक बार इस तरफ से तरफ से तरना है अब आप इसमें चाहो तो आप रिंग भी लगा सकते हो या फिर अप रबड भी लगा सकते हो या फिर आप रबड भी लगा सकते हो तो इसमें मैं डबर लगा रही हूँ और मैं अप्चा हूँ तो आपको रिंडू भी लगा सकती हूँ और हम नो कुछ इस तरीके से इसे ट्राप कर देखा हूँ अच्छी लगी ना यह वाली स्टाइल आपको आपको चलिए परते अपने पूर्थ स्टाइल की तरफ यह हैंकी स्टाइल जो बनाने वाले यह साड़ी की ब्रेट से मिलता जूलता है उसे अब सेंटर पॉइंट पर लगाते हो तो बहुत खुशूरत लगता है और गर्मियों सीजन होगी कोई से अभी सीजन हो वैसे में गर कोटन के हैंकिय करते तो हमारे लिए बहुत जदा है तो कुछ इस तरीके से हम टक कर लेंगे आप देख सकते हैं बिल्कुल साओरी की प्लेट से मिल जाता है इसमें हम इस हैंकियो ट्रिपल ट्रेंगल में बनाने वाले है कुछ इस तरीका से सबसे पहले हम एक पर törosoft करेंगे पॉतकर जासा दिखे और सकेड जाइए अरिесे चोटा करने के उसे ज़ादा अच्छा लग रहा से तो अब आप टक कर सकते हों कुछ इस तरीके से आप संटर पॉइंट राइट साइड या लेफ टाइड किसी तरीके कहीं बिए टक कर सकते हों इसमें है की मोँच इस तरीके से एकां फीर से छोड कर लेना है बना लेना है अब आप चाहओ तो कुछ इस तरीके से टक कर सकते हैं या फिर ऐसे टक कर सकते हो जो कि इस बिए बहुत जादा फूबसुरत लगता है इस हैंकी टकिंग में यह वाला कुछ ज्यादा अनुखा और खुबसूरत है तो यह हम कुछ इस तरीके से हाफ गोल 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 डॉल कर लेंगे अब हम दूसरी तरफ से भी रॉल करेंगे कुछ इस तरीके से आप इसे हम थोड़ा छोटा करके टक कर सकते हैं कुछ ऐसे आप देख सकते हो यह अगर आप हाइट करना चाहते हो तो यह इस्टाइल बहुत अच्छा रहेगा काफी जादा सिफ पर देंगे तो इसमें कुछ हम इसे बराबर से फोल कर लेगे प्रियर फिर से कुछ यह स्क्वेर सिफ में आपके लोग अब हम इसे रोल रोल करेंगे काफी छोटू सा हो गया अब चाहो को इसे आप इस नहां में सैंटर में या फिस साइड में आप लगा सकते हो और यह विजीवर भी नहीं होता सबसे अच्छी बात है कि पिलुपल भी है विजीवर ही देंगे अपने अगले स्टाइल में कुछ इस तरीके से पराबर से कुछ ऐसे मोड लेंगे हैंकी को इसके बाद हमें रॉल करना है एक इस तरीके से रॉल हो गया और यह दो इस तरीके से रॉल हो जब ने ने पराबर लॉल जब जब आए यह वाला चाहल तो कापी चाहदा हल्का है और चलिए देख लेंदेरी इस तरीके से मोड लेंगे इसमें बस सबसे पहले इस हैंकी को ट्रेंगल सेप में देंगे पहले फर्स्ट ट्रेंगल एंड फिर एक और ट्रेंगल सेफ हम लेंगे इस हैंकी से और अब आप जिधर से चाहो टक कर सकते हो उपर से या नीचे से बटी है जो डिजाइन है यह नीचे से जब आता है कुछ इस तरीके से टक करने के बाद तो यह ज़्यादा खुब्सूर तो प्लिस लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में सब्सक्राइब दें बाई